नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Chunav Aaj Tak में। आपके साथ मैं हूं शशि तुषार शर्मा। राजस्थान में बीजेपी इस बार चूक गई है। पिछले दो लोकसभा चुनावों में प्रदेश की सभी 25 सीटें एनडीए की झोली में लाने वाली बीजेपी इस लोकसभा चुनाव में महज 14 लोकसभा सीटों पर ही जीत हासिल कर पाई है, जबकि 11 लोकसभा सीटों पर इंडिया गठबंधन जीत हासिल कर पाने में कामयाब रहा है। इसके साथ ही अंदरखाने बीजेपी में संगठन स्तर पर बदलाव की कवायद शुरू हो चुकी है। राजस्थान से जुड़ी ये खबर हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको ये बता दें कि Chunav Aaj Tak चुनावों से जुड़ी तमाम खबरों के लिए एकमात्र विश्वसनीय ठिकाना है। लिहाजा अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब बात राजस्थान की कर लेते हैं। दरअसल इस वक्त मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष cp joshi और डिप्टी सीएम प्रेमचंद बैरवा दिल्ली में हैं। माना जा रहा है कि राजस्थान में जल्द ही खराब प्रदर्शन के बाद पार्टी आलाकमान बड़े फैसले ले सकता है, यानी कि बहुत ही जल्द राजस्थान में खराब प्रदर्शन के लिए जिम्मेदारी तय की जाएगी। सवाल अब यह भी है कि क्या rajasthan bjp में नेतृत्व परिवर्तन हो सकता है, इस पर बात करेंगे, लेकिन आइए सबसे पहले सुन लेते हैं कि चुनाव में लचर प्रदर्शन के बाद प्रदेश अध्यक्ष cp joshi ने कहा क्या है।
क्या जिम्मेदारी फिक्स होगी जो लॉसेस राजस्थान में हुए हैं? चूरू की सीट गई, राहुल कस्वां को नहीं रोक पाए,
उसके बारे में चिंता करेंगे, बातचीत करेंगे।
प्रहलाद गुंजल चले गए। सर, आपको लगता है कि ये सब कारण रहे हैं बीजेपी के लिए लॉस के?
कई कई लोग आए भी हैं भाजपा में।
तो देवेंद्र फडणवीस ने सर अपना इस्तीफा ऑफर कर दिया है महाराष्ट्र में नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए। क्या आपको लगता है राजस्थान में वैसा कुछ होगा?
देखिए, जल्दी इसके बारे में बातचीत करेंगे और इसकी सूचना आपको जल्दी देंगे।
तो आप मानते हैं कि पॉसिबिलिटी है कि राजस्थान में भी गाज गिर सकती है, जो नतीजे वैसे नहीं आए जैसी उम्मीद थी उसकी?
देखिए, राजस्थान में भाजपा की सरकार बनी है और आगे भी जैसा मैंने कहा था कि इसके बारे में बातचीत करेंगे।
फिलहाल rajasthan bjp में नेतृत्व परिवर्तन को लेकर तमाम तरह की सियासी चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं। कयास ये लगाए जा रहे हैं कि खराब प्रदर्शन की गाज प्रदेश अध्यक्ष cp joshi पर गिरेगी। दरअसल प्रदेश अध्यक्ष cp joshi खुद इस लोकसभा चुनाव में अपनी चित्तौड़गढ़ सीट पर उलझे रहे और इसी वजह से rajasthan bjp को लोकसभा चुनावों में जो गाइडेंस मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल पाई। ऐसे में बीजेपी बिखरी बिखरी रही। कांग्रेस ने स्थिति का फायदा उठाया और उधर कांग्रेस में प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा पुरजोर तरीके से लोकसभा चुनावों के लिए डटे रहे। इसके कारण कांग्रेस एकजुट रही और पार्टी ने राज्य में जबरदस्त कमबैक किया।
फिर कह रहा हूँ, ये श्रेय देने की बात नहीं। हाँ, मुझे गर्व है, मुझे फ़ख्र है कि जहाँ से मैं सांसद रहा, जहाँ से स्वर्गीय पायलट साहब सांसद रहे, उन सब जिलों से कांग्रेस पार्टी जीती है। लेकिन जहाँ जहाँ भी जीत हुई है उसमें हमारे उम्मीदवार, हमारे कार्यकर्ता, हमारे नेता सबने मिलकर मेहनत करी है। किसी एक व्यक्ति के मेहनत करने से कोई नहीं जीत सकता, संगठन काम करता है तब जीतते हैं। लेकिन मुझे खुशी है कि नौजवानों को पार्टी ने मौका दिया। जहाँ जहाँ नौजवानों को मौका दिया वहाँ अधिकांश जगह कांग्रेस पार्टी जीती है।
गौरतलब है, चुनावों से कुछ महीने पहले ही राजस्थान की कमान में परिवर्तन करके cp joshi को कमान सौंपी गई थी और इससे पहले प्रदेश में बीजेपी की कमान सतीश पूनिया के पास थी। मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो राजस्थान में बीजेपी की हार के कुछ प्रमुख कारण गिनाए जा सकते हैं। पहला कारण है, पार्टी ने चुरू में अपने ही सांसद राहुल कस्वां को दोबारा टिकट देने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से कस्वां कांग्रेस में चले गए। जाट समुदाय से आने वाले राहुल कस्वां ने खुलकर आरोप लगाया कि दिग्गज राजपूत नेता राजेंद्र राठौड़ उनका टिकट काटने के लिए जिम्मेदार हैं। इसके बाद चुरू में जाटों की नाराजगी के कारण बीजेपी को पूरे शेखावाटी क्षेत्र में बड़ी हार का सामना करना पड़ा है, जिसमें चुरू है, झुंझुनू और सीकर लोकसभा सीटें शामिल हैं। इन सभी सीटों पर जाट समुदाय की बीजेपी से नाराजगी ने अपनी अपनी भूमिका निभाई है। इसके अलावा राजस्थान में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और प्रदेश अध्यक्ष cp joshi के ब्राह्मण होने से ये धारणा बन गई थी कि बीजेपी पर ब्राह्मण और राजपूत समुदाय के सदस्यों का ही कब्जा है, जबकि राजपूतों की नाराजगी पहले से ही चल रही थी। ऐसे में जाट और राजपूत यानी कि दो बड़े समुदाय बीजेपी के खिलाफ चले गए। साथ ही राजस्थान में मीणा समाज की कद्दावर शख्सियत डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा को भी प्रमुख मंत्रालय से हटा दिया गया था। इसे मीणा समुदाय के नेता के अपमान के तौर पर देखा गया। इसका नतीजा ये हुआ कि बीजेपी को दौसा, टोंक, सवाई माधोपुर और भरतपुर सीटों पर हार का सामना करना पड़ा, जहां मीणा समुदाय की खासी आबादी है। इसके अलावा जिस तरह से राजस्थान की पूर्व सीएम वसुंधरा राजे सिंधिया को पार्टी में दरकिनार किया गया, इसके कारण भी मतदाताओं के एक वर्ग में गलत संदेश गया। साथ ही साथ बीजेपी ने एक रणनीतिकार के तौर पर भी वसुंधरा राजे को मिस किया। Chunav Aaj Tak पर आप चुनावों, राजनीतिक पार्टियों और चुनावों से जुड़ी हुई तमाम मुद्दों की जानकारियों को हासिल कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक इसे जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार।